चम्बा वीदान सवा शेतर के अंतरगत आने वाली ग्राम पंजाईद द्रड़ा के गाउं परिहार और हुजार में जाकर SCST विकास निगम हिमाचल परदेश के वाइस चेर्मेन जैसिंग ने परदेश सरकार द्वारा चलाई जा रही विकास आत्वक योजनाओं के बारे में लोगों को जागरूप किया इस दोरान उन्होंने डोर टू डोर जाकर लोगों को मुख्यमंतरी जैराम ठाकुर द्वारा चलाई जा रही योजनाओं के बारे जानकारी दी कि किस तरह से लोग इन योजनाओं का लाप उठा सकते हैं इस दो रान उन्होंने हिमकेर, सहारा योजना, मुख्य मंत्री गिरिणी सुविदा योजना और शगुन योजना, व्रीद वर्स्ता पैंशन योजना के बारे लोगों को जानकारी दी आज हम गाउं मुकरिठी और हुंजाड और गाउं परिहार में आये हैं और हमने मानिय जाराम ठाकर साव जो हमारे परदेश के लोग प्रिया मुख्य मंत्री उन्होंने कल्यांकारी योजनाय बताई हैं और जो लोगों के हित के लिए बनाई हैं उनकी जानकारी हम गाउं गाउं जाके लोगों को दे रहे हैं जैसे मान्य मुख्यमंत्री जाराम ठाकर साब ने एक गरीब गुरुब और बिमार जो हमारे गरीब लोग बिमार रहते हैं और जो घंबीर बिमारीयों से लड़ रहे हैं उनके लिए जो सहारा योजना बनाई है उसके बारे में हमने लोगों को जानकारी दी है कि मान्य मुख्यमंत्री जाराम ठाकर साब ने गरीब लोग जो गंबीर बिमारी से पीडित हैं उनके लिए 3000 पे मासिक जो है जो है दे रहे हैं और इस वक्त जो है कम से कम 21000 लोग जो है इस योजना का फाइदा उठा चुके हैं साथ में हमने जो हिमकेर योजना है उसके बारे में भी लोगों को जानकारी दी है और जो ग्रीनी योजना है उसके बारे में भी लोगों को बताया है कि हमारे प्रधान मंतरी मोदी जी और मानिय मुखे मंतरी जाराम ठाकर साब ने जो गैस के सिलेंडर जो है तीन-तीन जो सबसीडी मिल रही है और जो गृब लोगों के और बीपील के लोगों को उनके खाते में जो पढ़ रही है उससे वो चोथा सिलेंडर भी खरीज सकते हैं मान्या परदेश के हमारे लोग प्रिया मुख्यमंत्री जारम ठाकर साब ने है हमारा हिमाचल पहला परदेश है जो पूरे हिंदोस्तान में धुआ मुक्त परदेश बना है जो भी हिमाचल परदेश की पंचायत में जिस भी परिवार का नाम पंचायत के परिवार रिजिस्टर में दर्ज है उसको मान्य मुख्यमंत्री जी ने तीन सिलेंडर और एक चुला फ्री में दिया है और शिक्षा के किशेत्र में अभी 21,000 मेदावी छात्रों को लैप्टोप बांटे गे और बरदी बांटी गई है तो ये मान्य मुख्यमंत्री जी जो कलियानकारी योजना हैं उनका हम गाउं गाउं में जाके परचार परसार करते हैं